नमस्कार दोस्तों, देखिए ये शर्ट का मेजरमेंट है, ये फिटिंग शर्ट है। तो इस मेजरमेंट वाली शर्ट की कटिंग हम आज इस वीडियो में दिखाएंगे। देखिए लेंथ है साढ़े उनतीस इंच, नेक का राउंड पंद्रह इंच है, शोल्डर अठारह इंच है, चेस्ट छत्तीस इंच है, वेस्ट अट्ठाईस इंच है, हिप छत्तीस इंच है, स्लीव लेंथ साढ़े चौबीस इंच है और इसे साढ़े नौ इंच का कप लगाना है। बाइसेप राउंड है चौदह इंच। तो इस मेजरमेंट वाली ये शर्ट की कटिंग हम आज करेंगे। ये लेंथ के हिसाब से फोल्डिंग पहले से करके रखी है। ये देखिए लेंथ साढ़े उनतीस इंच है। ये देखिए यहाँ आधा इंच ऊपर छोड़ना है और ये साढ़े उनतीस इंच लेंथ आधा इंच ये सिलाई दबाव है, तो यहाँ तीस इंच तक ये देखिए ये फोल्डिंग लगाया है। ये देखिए ये आधा इंच ऊपर क्यों छोड़ा है, ये इसलिए छोड़ा है कि जो शोल्डर का जो सामने वाला पल्ला आगे गिरेगा तो उस शोल्डर के जो सामने वाले पल्ले में ये आधा इंच एडजस्ट करेंगे लेंथ, इसलिए ये आधा इंच यहाँ हमने कम करा है। तो मैं आगे बताऊंगा ये किस तरह एडजस्ट करना है आधा इंच। तो ये साढ़े उनतीस इंच लेंथ, ये आधा इंच सिलाई मार्जिन। अब देखिए सबसे पहले ये कांच बटन वाली पट्टी का मार्जिन कर लेते हैं। यहाँ देखिए दो इंच मार्जिन छोड़ के ये फोल्डिंग का मार्क है और फोल्डिंग के आगे देखिए आधा इंच और एक सूत, क्योंकि सवा इंच की शो पट्टी लगेगी इसलिए आधा इंच और एक सूत पर और एक आगे मार्क करना है। इस पे कांच बटन आएंगे। अब देखिए गले का राउंड ये कांच बटन वाली लाइन है, इससे आगे करेंगे। गले का और चेस्ट का, वेस्ट, हिप सब लाइन सब मार्किंग यहाँ से आगे करेंगे। तो देखिए गले का राउंड पंद्रह इंच है तो पंद्रह इंच का छठा हिस्सा यहाँ से शुरू करेंगे। ये ढाई इंच पर एक मार्क करेंगे यहाँ, और यहाँ इस लाइन से आगे ये देखिए अठारह इंच का शोल्डर है तो अठारह का आधा ये यहाँ नौ इंच पर एक मार्क करेंगे। यहाँ देखिए सिलाई मार्जिन नहीं छोड़ना है, क्योंकि देखिए ये इस तरह कर्व होता है, जो कर्व लगाएंगे देखिए इस तरह, ये ऐसा जब शोल्डर का जो सामने वाला पल्ला आएगा वह आधा इंच एक्स्ट्रा हो जाएगा, तो ये यहाँ सिर्फ अठारह इंच का, का आधा मार्क लगाना है। अब देखिए इस मार्क से नीचे दो इंच शोल्डर डाउन करना है। देखिए यहाँ ये गले का राउंड का मार्क और ये शोल्डर डाउन का। अब देखिए यहाँ ढाई इंच पर एक आगे का गला उतारेंगे यहाँ, और ये सबसे पहले ये मार्क कर लेंगे देखिए इस तरह, और ये गले के राउंड के लिए। अब देखिए हमें जो सामने वाला शोल्डर है तो रेडी पौने छः चाहिए, तो पौने छः यहाँ आधा इंच सिलाई दबाओ और यहाँ दो सूत यानी कि पाव इंच दबाओ, तो साढ़े छः पर मार्क किया। अब देखिए आगे के मार्क किस तरह करना है। देखिए ये आधा इंच ऊपर छोड़ के छत्तीस चेस्ट साइज है, तो ये देखिए यहाँ साढ़े आठ इंच पर एक मार्क करेंगे क्योंकि फिटिंग शर्ट है। ये यहाँ सोलह इंच पर कमर का मार्क करेंगे और ये टोटल लेंथ साढ़े उनतीस आधा इंच सिलाई के लिए। अब देखिए एप्पल कट है नीचे, तो यहाँ ढाई इंच पर एक मार्क करेंगे कट देने के लिए। अब देखिए यहाँ चेस्ट है छत्तीस इंच, तो छत्तीस का चौथा हिस्सा नौ इंच। ये देखिए ये, ये दूसरी जो लाइन है कांच बटन वाली लाइन, यहाँ से शुरू करेंगे। छत्तीस का चौथा हिस्सा नौ इंच, ये नौ इंच पर एक मार्क किया। अब देखिए इसे हम देंगे सवा इंच की लूजिंग, फिटिंग शर्ट है इसलिए ये सवा इंच की लूजिंग और ये तीन सूत सिलाई दबाव। ये देखिए ठीक उसी तरह कमर में अट्ठाईस इंच है, तो अट्ठाईस का चौथा हिस्सा सात इंच, ये देखिए, यहाँ भी सवा इंच की लूजिंग देंगे और ये तीन सूत सिलाई दबाव। अब देखिए यहाँ हिप का मार्क लगाएंगे तो हिप का मार्क, हिप छत्तीस इंच है तो छत्तीस का चौथा हिस्सा नौ इंच, या सिर्फ एक इंच लूजिंग देंगे और तीन सूत ये दबाव। अब देखिए यहाँ नीचे का इस तरह एप्पल कट के लिए इस तरह शेप देंगे। और ये, ये देखिए इस शर्ट में चेस्ट और वेस्ट इनमें बहुत फ़र्क है। छत्तीस की चेस्ट है और अट्ठाईस की वेस्ट है, तो इनमें बहुत फ़र्क है, तो बहुत ही गहरा कर्व देना होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ कोना निकला है, तो ये कोना निकालने के लिए देखिए इस तरह यहाँ इस तरह शेप देना है। तो ये जो दो सूत बढ़ेगा, दो सूत का जो डिफरेंस होगा वो बैक में निकालेंगे डाट के माध्यम से। अब देखिए यहाँ हमें क्रॉस फ्रंट चाहिए साढ़े सात इंच रेडी, क्योंकि फिटिंग शर्ट है तो साढ़े सात इंच ये रेडी क्रॉस फ्रंट यहाँ आएगा, ये आधा इंच सिलाई दबाव। तो देखिए ये इस मार्जिन को ये मार्जिन जोड़ के इस तरह कर्व शेप देना है। तो दोस्तों इस तरह ये फ्रंट की पूरी मार्किंग हो गई है। अब इसे काटेंगे और फिर बैक और shoulder cutting करेंगे। ये देखिए दोस्तों एक बात बताना भूल गया था, यहाँ स्लीव कटिंग के लिए ये देखिए सवा इंच ऊपर छोड़ना है, क्योंकि देखिए ये आधा इंच कम कर लिया था और बैक में आधा इंच बढ़ाना है, क्योंकि शर्ट सामने से ऊपर नहीं जाना चाहिए, इसलिए बैक में आधा इंच बढ़ाना है और ये आधा इंच हमने कम किया है तो टोटल एक इंच। और ये यहाँ जो है पाव इंच कम होता है। यहाँ हम शर्ट की लेंथ यहाँ से शुरू करते हैं, लेकिन हमें यहाँ दो सूत कम मिलता है, इसलिए टोटल सवा इंच लेंथ हमें एडजस्ट करनी होती है। तो इसलिए ये देखिए सवा इंच ऊपर छोड़ के यहाँ से देखिए साढ़े सात इंच, उसमें प्लस एक इंच करना है, तो ये साढ़े आठ इंच यहाँ लिख लेना है। और देखिए ये जो मेजरमेंट है ये भी लिख लेना है यहाँ से, ये देखिए ये लाइन यहाँ ख़त्म होती है तो तीन इंच, ये साढ़े आठ इंच और ये तीन इंच इस तरह लिख लेना है। ये दोनों मेजरमेंट स्लीव कटिंग के वक्त काम आने वाले हैं।
यहाँ देखिए फोल्डिंग किस तरह करते हैं। चेस्ट का चौथा हिस्सा, ये देखिए चेस्ट का चौथा हिस्सा प्लस सामने सवा इंच लूजिंग दी थी और सिलाई दबाव आधा इंच। तो इस तरह ये यहाँ मार्क लगाना है। ये देखिए ये जो फोल्डिंग है यहाँ ये जो कांच बटन वाली लाइन है इसे मैच करना है। अब देखिए ये, ये जो सामना है यहाँ एक इंच नीचे बैक के लिए इस तरह स्ट्रेट लाइन लगा लेनी है, इस तरह देखिए। अब देखिए यहाँ तीन सूत ये सामना है जो इसके आगे तीन सूत एक मार्क करना है यहाँ, और ये इस तरह ये चेस्ट का चौथा हिस्से वाला मार्क है, इसे मैच करना है। अब देखिए ये शर्ट की जो बैक है इसका आर्म होल करो है। तो दोस्तों देखिए यहाँ अठारह का शोल्डर है तो अठारह का आधा नौ इंच और दो सूत एक्स्ट्रा है। और ये जो शोल्डर लगाने के बाद इस तरह ऊपर करो जाता है, देखिए यहाँ, यहाँ आपको लगेगा कि नौ इंच शोल्डर का आधा हिस्सा और आधा इंच चाहिए, तो मैंने दो सूत ही क्यों लिया, क्योंकि देखिए यहाँ इस तरह ऊपर सेप जाता है तो यहाँ हमें नौ इंच और आधा इंच सिलाई के लिए यहाँ मेजरमेंट साढ़े नौ का मिलेगा। देखिए इस तरह साढ़े नौ का इस तरह यहाँ मेजरमेंट मिलेगा अठारह इंच शोल्डर के लिए। ये स्लोप इस तरह होता है इसलिए यहाँ दो सूत कम होता है।
अब देखिए हम शोल्डर की जो चौड़ाई रखेंगे कितनी रखेंगे, देखिए ये यहाँ से एक इंच नीचे और शोल्डर का आधा इंच सिलाई दबाव और बैक का आधा इंच, टोटल एक इंच नीचे छोड़ के देखिए यहाँ दो, दो इंच पर सामना आएगा तो इसे सवा इंच ऊपर उठा के, ये देखिए सवा इंच इसलिए क्योंकि आधा इंच सामना कम किया था और आधा इंच बैक बढ़ानी है, ये टोटल एक इंच और ये दो सूत है तो ये इस तरह शेप जाता है नीचे, तब यहाँ हमें दो सूत कम हो जाते हैं यहाँ, तो इसलिए ये दो सूत इस तरह ये सवा इंच का हिसाब होता है, ये शोल्डर में एडजस्ट करना होता है। यहाँ देखिए दोस्तों ये दो सूत बैक कम करनी है हमें इस तरह। तो देखिए शोल्डर का निचला हिस्सा आएगा सवा नौ इंच और ऊपर का जो हिस्सा आएगा साढ़े नौ इंच का आएगा। और शोल्डर की चौड़ाई देखिए सवा तीन इंच आएगी और सामना जो शोल्डर का आगे झुकने वाला जो पल्ला है वो सवा दो इंच का आएगा। तो टोटल सवा तीन और सवा दो, साढ़े पाँच इंच का टोटल हमें shoulder cutting करना है। दोस्तों shoulder cutting के लिए हमेशा जितना भी शोल्डर होता है उसमें दो इंच प्लस करना है। जैसे कि ये देखिए इस शर्ट का शोल्डर अठारह इंच है तो अठारह में दो प्लस करना है बीस इंच। ये देखिए ये डबल फोल्डिंग में दस इंच पर एक मार्क लगाता हूँ, ये दस इंच, तो दस इंच पर कपड़ा कटिंग कर लेना है। ये देखिए ये पहला फोल्ड, दोनों लेयर शोल्डर के एक साथ काटेंगे, फिर बाद में इस तरह दूसरा फोल्ड लगाना है। ये देखिए इस तरह, और इसकी चौड़ाई रखनी है साढ़े पाँच इंच टोटल। तो देखिए ये इस तरह पहले से ही साढ़े पाँच इंच की चौड़ाई एडजस्ट कर लेंगे। अब देखिए ये जो बैक पोर्शन था शोल्डर का सवा तीन इंच आया था, तो ये सवा तीन इंच पर एक मार्क करेंगे और सामने शोल्डर का जो सामना झुकता है आगे तो उसे सवा दो इंच का मार्क करेंगे। अब देखिए ये सामना गले का यहाँ ढाई इंच लिया है तो यहाँ ढाई इंच पर एक मार्क करेंगे। ये नौ इंच शोल्डर, आधा इंच सिलाई के लिए। अब देखिए यहाँ दो इंच डाउन करेंगे। ये सभी मार्क लगा लेते हैं इस तरह। देखिए अब देखिए ये जो ये दो इंच डाउन और ये ढाई इंच का मार्क है, तो इस तरह एडजस्ट करना है। हमें यहाँ का जो पॉइंट है ये अपने आप मिलेगा। देखिए इस तरह, ये देखिए ये शोल्डर दो इंच डाउन और ये सामने वाला जिस तरह गले का मार्क किया था वही ढाई इंच का है, तो ये मार्क इस तरह आपको यहाँ का मार्क मिलेगा अपने आप। देखिए तो अब इसे हमें ये जो शोल्डर का बैक का जो कर्व है इस तरह देना है। देखिए अब देखिए शोल्डर का जो निचले वाला हिस्सा आया था नौ इंच और दो सूत, तो ये देखिए यहाँ एक मार्क करेंगे और इसे इस तरह शेप देंगे। ये दो हिस्से अलग अलग कर लेंगे यहाँ से कट करके। तो दोस्तों ये हो गई शोल्डर की कटिंग। अब इसे हम लगा के देखते हैं बैक और फ्रंट में ये बैठता है या नहीं। ये देखिए ये आधा इंच ये दबाव है सिलाई का, तो हमें इस तरह रखना है। शोल्डर का भी आधा इंच छोड़ना है।
तो देखिए ये इस तरह बिल्कुल बराबर बैठ गया है ये शोल्डर, देखिए इस तरह। अब हम लेंथ भी एडजस्ट करके दिखाएंगे। देखिए ये थोड़ा ऊपर लेता हूँ मैं, आपको दिखाई देगा। तो देखिए साढ़े उनतीस इंच शर्ट की लेंथ है, तो यहाँ से ये देखिए साढ़े उनतीस इंच लेंथ, आधा इंच सिलाई दबाव जाएगा और एक सूत एक्स्ट्रा है तो ये एक सूत एक्स्ट्रा कोई मायने नहीं रखता। तो ये शर्ट की कटिंग बिल्कुल बराबर हो चुकी है। अब हमें स्लीव काटनी है, तो स्लीव काटने के लिए मैंने ये देखिए बताया था साढ़े आठ इंच और ये तीन इंच मेजरमेंट काम आने वाला है। वो कहाँ आता है काम ये भी अभी बताऊंगा। देखिए दोस्तों साढ़े चौबीस इंच स्लीव की लेंथ है टोटल, तो हमें पच्चीस इंच तक की देखिए ये चौबीस इंच की जो स्केल है उसे एक इंच आगे करके ये देखिए यहाँ इस तरह फोल्डिंग करनी है। ये दोनों स्लीव एक साथ काटेंगे। तो जैसे कि मैंने बताया था साढ़े आठ इंच का जो मार्क हमने लिख लिया था, देखिए यहाँ वो मार्क लगाना है। ये देखिए ये एक मार्क किनारे का और ये साढ़े आठ इंच यहाँ इस तरह फोल्डिंग के लिए ये साढ़े आठ इंच का मार्क है। अब देखिए यहाँ आधा इंच छोड़ के एक मार्क करना है। स्लीव साढ़े चौबीस इंच है तो उसमें एक माइनस करके साढ़े तेईस इंच पर यहाँ एक मार्क करना है। देखिए और यहाँ पौने छः इंच साढ़े नौ इंच कप लगाना है तो उसके लिए यहाँ पौने छः इंच पर एक मार्क करना है। देखिए यहाँ पौने छः इंच पर एक मार्क किया। अब देखिए इसे देखिए ये स्केल इस तरह बिठा के सबसे पहले ये सीधा मार्क कर लेना है। अभी देखिए छत्तीस इंच चेस्ट के लिए ये चार इंच डाउन करेंगे स्लीव का आर्म होल और यहाँ भी सीधा मार्क लगाएंगे इस तरह। देखिए यहाँ डेढ़ इंच पर एक मार्क करेंगे, ये साढ़े आठ इंच पर एक मार्क है। अब देखिए जो मैंने साढ़े आठ इंच के साथ तीन इंच का मार्क लिखा था, ये देखिए।
ये जो हमने दो मेजरमेंट लिख लिए थे साढ़े आठ और तीन, तो देखिए हमने ये साढ़े आठ इंच यहाँ मार्क किया और ये तीन इंच यहाँ मार्क करेंगे। देखिए इस तरह, ये देखिए डेढ़ इंच ये ये इस तरह फ्रंट कर्व आएगा इसके लिए, और ये ये साढ़े आठ का तकरीबन तीसरा हिस्सा होता है। तो साढ़े आठ का तीसरा हिस्सा देखिए पौने तीन इंच के आसपास, तो यहाँ एक मार्क करेंगे। अब देखिए यहाँ आधा इंच ऊपर एक मार्क करना है और ये और ये मार्क इस तरह जोड़ देना है इस तरह, और ये डेढ़ इंच वाला मार्क ये तीन इंच पर इस तरह जोड़ना है। अब देखिए ये स्लीव का जो फ्रंट वाला कर्व है इस तरह आएगा और बैक वाला कर्व देखिए इस तरह आएगा। अब देखिए यहाँ ये सामने वाला जो शोल्डर है वहाँ इस तरह कर्व देंगे और ये जो बैक का जो हिस्सा होता है स्लीव का तो इसे इस तरह कर देंगे। तो अपने आप ये स्लीव का देखिए किस तरह ये सामने वाला कर्व और ये बैक कर्व अपने आप आ गए। देखिए अब देखिए स्लीव का जो मेजरमेंट में देखिए बाइसेप भी देना बहुत ज़रूरी है फिटिंग शर्ट के लिए। देखिए चौदह इंच का बाइसेप है तो यहाँ से देखिए तकरीबन तीन इंच पर यहाँ चौदह इंच का बाइसेप रखना है हमें। देखिए चौदह का आधा सात इंच और ये सिलाई दबाव आधा इंच, तो ये बाइसेप भी हमें एडजस्ट करना है। तो देखिए इस मार्क से ये मार्क, ये मार्क और सीधा ये मार्क, ये कर्व शेप की मदद से हमें इस तरह देखिए ये शेप देना है। अब देखिए ये स्लीव कटिंग होने के बाद हमें जहाँ चौक पट्टी बिठाते हैं वहाँ का एक कट लगाना है और सामने का भी हमें फ्रंट कर्व देना है। ये देखिए दोस्तों यहाँ आधा इंच सिलाई दबाव जाएगा इस साइड में इस तरह। तो ये ये सिलाई दबाव छोड़ के जो बाकी का अंतर बचता है उसका सेंटर निकालना है इस तरह।
ये और फिर उस सेंटर के आधा इंच इस तरफ एक लाइन लगानी है और यहाँ पर छः इंच तक कट लगाना है। देखिए ये देखिए इस तरह। तो ये इस तरह कट लगाने के बाद देखिए ये स्लीव खोल के हमने इस तरह कट लगाया है सामने वाला, ये देखिए। तो दोस्तों ये हो गई स्लीव की कटिंग। देखिए दोस्तों ये शर्ट की जो स्टिचिंग होने के बाद हम कस्टमर पे इसकी trial भी दिखाएंगे किस तरह फिटिंग आती है। आगे का वीडियो ये भी अपलोड करेंगे, इसकी trial किस तरह फिटिंग आती है ये देखने को आपको मिलेगा। तो इसका आगे का वीडियो ज़रूर देखिए और ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और channel को अब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो इसी तरह अलग-अलग टाइप के वीडियो आपको इस channel पे देखने को मिलेंगे। तो सब्सक्राइब के बाद bell icon का बटन भी ज़रूर दबाएं क्योंकि आपको तुरंत वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। तो दोस्तों ये पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।